देखो बच्चों, ray optics के आज के क्लास में फिर से हम लोग कुछ न्यूमेरिकल्स पढ़ेंगे जो बहुत ही अच्छे न्यूमेरिकल्स हैं, और उसके अलावा मिराज और ऑप्टिकल फाइबर का थ्योरी भी लास्ट में हम लोग समझेंगे। तो पढ़ाई को स्टार्ट करते हैं। तो बाबू ध्यानपूर्वक अभी तक के ray optics को कंप्लीट करो। आज यह जो वीडियो जा रहा है यह ray optics का लास्ट क्लास है। इसके पहले वीडियोज में ह्यूमन आई गया था और नेक्स्ट क्लास से हम लोग वेव ऑप्टिक्स लेके आएंगे जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास है। वेव ऑप्टिक्स छोटा सा क्लास है, ray optics की तरह बहुत लंबा क्लास नहीं है। वेव ऑप्टिक्स और डुअल नेचर, तो ray optics, वेव ऑप्टिक्स और डुअल नेचर मिलाकर डिफरेंट डिफरेंट बोर्ड में या सी बी एस ई बोर्ड में अकॉर्डिंग टू सिलेबस अठारह नंबर का होता है और यह कंपटीशन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो इतना विश्वास रखो बच्चों, सिर्फ एडवांस जेई एडवांस का सिलेबस को हम इग्नोर कर रहे हैं क्योंकि उसमें क्वेश्चन का मिक्सिंग आता है, अब इंडिविजुअल चैप्टर्स के क्वेश्चन नहीं आते हैं। बाकी कोई भी तुम नीट दोगे, एन डी ए दोगे, एयरफोर्स दोगे, मेंस दोगे या बोर्ड एग्जाम दोगे, हर एक क्वेश्चन पकड़ लोगे, हर एक क्वेश्चन तुम लगा लोगे। इसलिए इसी विश्वास के साथ हम लोग मेहनत करते हुए आगे बढ़ेंगे। पूरे सिलेबस, पूरे इंटायर सिलेबस को अपलोड कर देंगे। जो भी बच्चा शुरुआत से लेकर लास्ट तक धैर्य रखकर थोड़ा एडजस्ट करके पढ़ता है तो वह निश्चित तौर पर आगे जरूर बढ़ेगा। एक और बात है बच्चों, बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो तुम्हारे मित्र हैं जो पढ़ाई रोक दिए हैं। पढ़ाई रोकने का मतलब है कि वह पीछे छूट गए हैं, पढ़ नहीं रहे हैं। उन्हें बाबू प्रेरित करो, उन्हें बताओ कि पीछे से ही सही पढ़ाई को जारी जरूर रखें, क्योंकि पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। और हमारे पास आज के दौर में कोई ऑप्शन नहीं है। शिक्षा और ज्ञान किसी भी तरीका से ले लिया जाता है, एडजस्टमेंट के हिसाब से ही सही मेहनत करके सभी बच्चा लोग को पढ़ना जरूर होगा। तो आज कम से कम दो बच्चे को तुम जरूर प्रेरित करोगे। जो भी वीडियो देख रहा है दो स्टूडेंट को जरूर प्रेरित करेगा, वह पीछे से ही सही मैथ फिजिक्स के जो क्लास जा रहे हैं वह देखे, और जूनियर बच्चों को जोड़ोगे, उन तक भी वीडियोज को पहुंचाओगे। आगे क्लास करते हैं। देखो बच्चों, तो देखो क्लास यह है कि इस तरह का एक शेप बनाया हुआ है मेरा, देख रहे हो, थोड़ा अजीब शेप हो गया। इधर प्रिज्म का स्थिति था, लेकिन इधर स्फेरिकल सरफेस बना दिया गया। इस स्फेरिकल सरफेस का रेडियस टेन सेंटीमीटर है। यहाँ पे एंगल सिक्सटी डिग्री दिया है। यह जो मीडियम है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रूट टू है। समझ गए बच्चों। रे आके इंसिडेंट किया वह पैंतालीस डिग्री एंगल पर इंसिडेंट किया और फाइनली यहां पे आके स्ट्राइक किया आई पर। इसको ओ मान लो, तो ओ आई का डिस्टेंस हमें बताना है, ठीक है। ओ आई का डिस्टेंस एक जेई एडवांस का वैसे खैर क्वेश्चन है, तो बहुत अच्छा सवाल है, लेकिन मेरा जो थ्योरी के हिसाब से ही हम लोग आगे बढ़ते हैं। इधर एयर है बच्चों, इधर जो मीडियम है ना, इधर जो मीडियम है उसका refractive index one point five one four दिया हुआ है। अब इस क्वेश्चन को हम बनाने में यहां से आते हैं, इसको फर्स्ट मानते हैं। तो देखो यहाँ पे इस सरफेस पर या तो प्लेन सरफेस है ना, तो प्लेन सरफेस पे अप्लाइंग स्नेल्स लॉ, अगर हम स्नेल्स लॉ लगाते हैं, या तो देखो बच्चों हम तुम लोग के लिए ना लिख दिए कि स्नेल्स लॉ लगा रहे हैं, या तो कंपटीशन में तुम्हें लिखने का जरूरत थोड़ी है, या जरूर थोड़ा मुड़ेगा और मुड़ेगा तो यहाँ पे आर बनेगा, तो sine i by sine r is equal to mu होगा, इधर वन है तो mu by one, sine forty five degree sine r और म्यू का वैल्यू रूट टू दिया हुआ है, sine r is equal to हो जाएगा one by root two into root two, that is one by two, r हो गया थर्टी डिग्री, तो यह एंगल मेरा थर्टी डिग्री आ गया, तो यह थर्टी हुआ तो यह सिक्सटी डिग्री हो गया। देखो ध्यान दो, क्योंकि नॉर्मल अगर है तो यह थर्टी हुआ तो यह सिक्सटी हो गया, इसके सिक्सटी, यह सिक्सटी दिया हुआ है, तो गुड न्यूज यह है कि यह अगर सिक्सटी होगा और यह अगर सिक्सटी होगा तो यह लाइन इसके पैरेलल हो जाएगा। तो अब आते हैं स्फेरिकल सरफेस के लिए। फॉर स्फेरिकल सरफेस जो रे अब आ रहा है मेरा, देखो इधर मीडियम मेरा रूट टू दिया है और इधर medium one point five one four दिया हुआ है, ठीक है। रे जो आ रहा है वह प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आ रहा है। यह हम कैसे जाने हैं, तो यहाँ सिक्सटी डिग्री तो यहाँ सिक्सटी डिग्री तो यह रे पैरेलल हो गया, यानी कि इसके लिए यू जो है इन्फिनिटी हो गया बच्चों, और यह जहां काट दे वही तुम्हारा ओ आई बी डिस्टेंस भी, यानी that is हमें भी ही निकालना है। Radius of curvature ten centimetre दिया हुआ है, तो हम लोग स्फेरिकल फार्मूला लगाएंगे तो mu two by v minus mu one by u, mu two minus mu one by r formula होता है। देखो दोनों साइड अलग अलग मीडियम हो और जो सरफेस हो स्फेरिकल हो तो हमेशा refraction formula for spherical surface हम अप्लाई करते हैं। म्यू टू के जगह one point five one four by v यही निकालना है, म्यू वन के जगह रूट टू यानी इन्फिनिटी से डिवाइड कर देना है, one point five one four और one point four one four. Radius हम इधर ही नाप रहे हैं, इधर नाप रहे हैं, रे इधर चल रहा है और इधर ही हम मेजरमेंट भी कर रहे हैं, तो प्लस टेन सेंटीमीटर। इसको माइनस करोगे ना बाबू, इसको माइनस करोगे तो तुम्हें मिलेगा पॉइंट वन बाई टेन।
ठीक है, ध्यान दो, पॉइंट वन बाई क्या मिल गया तुम्हें, टेन मिल गया। ठीक है, तो उसके बाद हमारा इसको अगर अब इसके बाद हमारा सोल्व करेंगे तो वन बाई हंड्रेड मिल गया, तो भी जो है मल्टीप्लाई कर देंगे one point five one four into hundred centimetre, यह भी तुम्हारा रिक्वायर्ड डिस्टेंस मेरा मिल गया। तो ऐसा क्वेश्चन अगर हम उम्मीद करते हैं यह क्वेश्चन सब लोग जरूर बना लोगे। क्लियर है बच्चों? ध्यानपूर्वक क्वेश्चन को अगर समझोगे क्वेश्चन तुमको जरूर बन जाएगा। तो ऐसे न्यूमेरिकल भी आते हैं। अब हम न्यूमेरिकल से जुड़े हुए एक, देखो इसको बाबू नोट कर लोगे, न्यूमेरिकल से जुड़े हुए एक स्टैंडर्ड बात को हम तुमको बताने जा रहे हैं। बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो न्यूमेरिकल बनाने में डर रहे हैं या न्यूमेरिकल समझ में नहीं आ रहा है। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो आज सोच रहे हैं कि हमें बोर्ड देना है तो हम मेंस एडवांस के न्यूमेरिकल को क्यों पढ़ें। अपने आप को मजबूत करने के लिए, अपने दिमाग को बढ़ाने के लिए, अपने दिमाग के झोला को बड़ा करने के लिए पढ़ना सबको जरूरी है बच्चों। इसलिए यह इग्नोर नहीं करो कि हम क्या पढ़ा रहे हैं, तुम पढ़ो जरूर। ऐसा मत सोचो कि यह क्यों हम पढ़ रहे हैं। देखो बच्चों, इस तरह का एक लेंस दिया हुआ है, इधर म्यू वन, म्यू टू और म्यू थ्री। रिपीट करो जो जो न्यूमेरिकल हम बताए हैं, बहुत सारे न्यूमेरिकल के क्लास अब तो चले गए, जितना भी न्यूमेरिकल बताए हैं सबको रिपीट करो, जितना भी न्यूमेरिकल, लगभग मेरे विचार से तीस पैंतीस न्यूमेरिकल हम क्लास में भी करा चुके हैं। और एनसीईआरटी तो है ही, उसका भी न्यूमेरिकल तुम लोग करो, एनसीईआरटी का न्यूमेरिकल करो, एनसीईआरटी का थ्योरी पढ़ो। वैसे बेस्ट वीडियोज गए हैं, मेहनत करोगे अच्छा जाएगा बच्चों। यह थीन लेंस है, इसके बारे में थीन बोला है और मोटाई के बारे में कुछ जिक्र नहीं किया है। फोकल लेंथ बताना है, यहाँ पे रेडियस तुम्हारा आर वन दिया है और यहाँ रेडियस are to दिया है, तो हमको बताना है फोकल लेंथ क्या होगा। तो देखो focal length by the definition क्या होता है कि प्रिंसिपल एक्सिस के वो पैरेलल लाइन आता है, वह फिर प्रिंसिपल एक्सिस को दोबारा कहीं काट दे, वही ना तुम्हारा फोकस होता है बच्चों। यही फोकस हमें निकालना है। तो किसी भी लेंस का अगर फोकस पूछेगा ना तो एक्चुअली तुम्हें बताना क्या होता है कि प्रिंसिपल एक्सिस पर कहाँ काटा, मतलब लेंस से प्रिंसिपल एक्सिस को जो इमेज डिस्टेंस एक्चुअली बोल सकते हो वही तुम्हें निकालना है। यहाँ पे दो सरफेस है, फार्मूला तो याद करना नहीं, इसको फर्स्ट इसको सेकंड मान रहे हैं। और फर्स्ट सरफेस अगर हम अप्लाई करें mu two by V minus mu one by U mu two minus mu one by R, तो कोई दिक्कत तो है नहीं। लिखेंगे mu two by V dash, मान लिया जाए पहला सरफेस से इमेज कहीं we dash distance पे बन रहा है और यू तो इंफिनिटी है, क्योंकि हमको फोकस निकालना है, तो फोकस क्या होता है, तो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल, यानी कि हम let us assume object जो है इंफिनिटी पे है, तो mu two minus mu one by R one, तो यहाँ mu two by V dash की वैल्यू हमारे पास mu two minus mu one by R one हमारे पास आ गई एक। अगर हम सेकेंड रिफ्रैक्टिंग सरफेस आते हैं, सेकेंड सरफेस के लिए अगर आते हैं हम दूसरे सरफेस के लिए, तो फिर फार्मूला लगाएंगे, तो इस बार फाइनल इमेज जो है वही फोकस पे बन रहा है, तो पहला के द्वारा बनाया गया इमेज दूसरे के लिए ऑब्जेक्ट का व्यवहार करता है। इस बार दूसरा बार में जो सेकेंड मीडियम है म्यू थ्री है, तो mu three by V mu two by V dash mu three minus mu two अब बटा में are to, are to भी प्लस में are one भी प्लस में, क्योंकि दोनों का रेडियस हम इसी डायरेक्शन में मेजरमेंट कर रहे हैं। Mu three by V minus mu two minus mu one by R one, और यहाँ पे mu three minus mu two by R two. Mu three by V का जो इक्वेशन वन से वैल्यू हम mu three by V dash के इक्वेशन वन से वैल्यू हम लोग लिख लिए, तो यहाँ पे आ गया mu three by V mu two minus mu one by R one, इधर चला गया plus mu three minus mu two by R two. Clear है? यहां से जो भी v का वैल्यू आया वही तुम्हारा फोकल लेंथ हो गया। तो हमें फोकल लेंथ निकालना था इस क्वेश्चन में, आराम से हम लोग बना लिए। तो देखो बाबू, क्वेश्चन को अप्लाई करना सीखो, पहले सरफेस और दूसरे सरफेस से रिफ्रैक्शन फार्मूला जो लगाना बच्चा सीख जाएगा, वह क्वेश्चन बना देगा बच्चों। अब देखो इस क्वेश्चन को, यह दोनों सवाल जो अभी हम तुम लोग को बताए हैं उसमें एक बार एक बार प्लेन सरफेस था, फिर स्फेरिकल सरफेस था, इसमें दोनों सरफेस जो है स्फेरिकल है। प्लेन सरफेस पर <clears throat> तो सिर्फ स्नेल्स लॉ लगा देते हैं, काम हो जाता है बच्चों, sine i by sine r बराबर mu two by mu one. इसमें तुम्हारा refraction formula for spherical surface लगाना पड़ता है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं एक और न्यूमेरिकल के तरफ। न्यूमेरिकल है बाबू, एक प्रिज्म है, प्रिज्म के बारे में ध्यान दिया करो। एक प्रिज्म है, इस पे रे इंसिडेंट किया, रे जो इंसिडेंट किया वो पैंतालीस डिग्री पर इंसिडेंट किया। प्रिज्म एंगल जो है वो पैंतालीस डिग्री है, इसका म्यू दिया है इधर वन और इधर वन दिया हुआ है। यहाँ पे आर वन बना और जो रे निकला वह निकलने टाइम में इस पे ग्रेज करके निकला, मतलब इमर्जिंग एंगल जो है वह नब्बे डिग्री दे दिया, यह एंगल are to हो गया। तो फाइंड करना है हमें म्यू। बहुत स्टार क्वेश्चन है यह भी।
देखो बाबू, हम तुम लोग को बहुत वेराइटीज ऑफ न्यूमेरिकल और थ्योरी तो शानदार कॉन्सेप्ट दिए हैं, इसलिए तुम लोग पढ़ो। म्यू निकालना है हमें, तो पहला बात यहाँ पे है कि आई के जगह पैंतालीस डिग्री पता है और ई के जगह साइन नाइंटी डिग्री पता है। तो अगर हम पहला इसको फर्स्ट सरफेस इसको सेकेंड सरफेस माने, तो फॉर फर्स्ट सरफेस अगर बाबू लिखें तो आराम से लिखेंगे कि sine i by sine R one is equal to क्या हो गया बच्चों, तो म्यू हो गया। तो साइन are one बराबर आराम से लिख देंगे कितना, sine forty five degree, sine forty five degree by mu, तो वन बाई रूट टू और म्यू लिख देंगे। साइन are one का वैल्यू आ गया। अब इसके बाद मेरा आ गया वैल्यू फॉर सेकेंड सरफेस। अगर हम देखें सेकेंड सरफेस के लिए अगर बात करें तो क्या मिला हमको, तो मिला sine E by sine R two बराबर म्यू। इधर से लेंगे sine E by sine R two तो म्यू बाई वन, ई के जगह तो नाइंटी डिग्री दे दिया है। क्वेश्चन कह रहा है कि एक प्रिज्म है जिसका प्रिज्म एंगल पैंतालीस डिग्री है, उस पर रे जो है पैंतालीस डिग्री पे इंसिडेंट किया तो वह निकलते समय क्रिटिकल एंगल पर, माने इंसिडेंट करते निकलते समय नब्बे डिग्री पर, माने प्रिज्म से ग्रेज करके निकला, तो हमें म्यू बताना है। तो साइन are to लिख देंगे और यहाँ पे म्यू है तो साइन are to बराबर आ गया one upon mu. Sine R one और साइन are to दोनों का वैल्यू पता चल गया। अब क्या कोई आर वन और are to में रिलेशन भी है हम लोग के पास, तो यस, वह रिलेशन क्या है, तो R one plus R two दिया है पैंतालीस डिग्री, तो हम आर वन के जगह R two forty five minus R two लिख दे रहे हैं, दोनों तरफ साइन लगा देते हैं। Sine R one sine forty five degree minus R two लिख दे रहे हैं, तो sine R one sine forty five degree cos R two minus cos forty five degree sine R into sine R two. यह फॉर्मूला शायद तुम लोग भूल चुके होगे अगर ट्रिग्नोमेट्री में गड़बड़ होगा तो। बायोलॉजी वाले बच्चे जो मैथ के नहीं है उनको ज्यादा ध्यान देना होगा। Sine A plus B sine A cos B minus cos A sine B. अभी इलेवेंथ क्लास के ट्रिग्नोमेट्री के वीडियो जा रहे हैं, उनमें फार्मूला लिस्ट भी गया है, तो जो भी बच्चे, जो भी ऐसे बच्चे हैं सीनियर बच्चे जो नहीं देखे हैं, वो फार्मूला लिस्ट वाले वीडियोज को खोज कर देख लेंगे प्लेलिस्ट से ट्रिग्नोमेट्री इलेवेंथ क्लास में। साइन are one बराबर आया है one by root two mu, यहाँ पे one by root two cos R two आ गया बच्चों। कॉस are to को one by root over sine square R two लिख दे, अच्छा रहेगा क्योंकि साइन are to का वैल्यू है मेरे पास। यहाँ one by root two sine R two है, साइन are to को भी तो लिख सकते हो one by mu, one by root two one by root two तो कट जाएगा, यहाँ पे आ गया वन बाई म्यू। देखो one by root two common लेके कटाएंगे, यहाँ पे आ जाएगा रूट ओवर वन माइनस, यहाँ पे वन माइनस क्या आ जाएगा बच्चों, One minus one by mu square, और यहाँ वन बाई म्यू बचा, तो इधर आ गया था टू बाई म्यू का square one minus one by mu square, तो आ जाएगा बच्चों फोर बाई म्यू स्क्वायर और वन बाई म्यू स्क्वायर, तो फाइव बाई म्यू स्क्वायर बराबर वन, तो म्यू बराबर आ जाएगा रूट फाइव। बहुत अच्छा सवाल है बच्चों, क्योंकि आज तक में इस फॉर्मूला का यूज केवल नहीं होता है। इसमें इधर से लेके हम आर वन के लिए कंसिडर कर लिए, इधर चले तो are to consider कर लिए। अब R one plus R two के जगह पर पैंतालीस डिग्री का है लिख दिए, क्योंकि R one plus R two A होता है, उससे हम लोग फिर सोल्व कर लिए। सॉल्यूशन में बच्चे डरते हैं, डरना नहीं है। ये तीन बहुत ही शानदार न्यूमेरिकल अभी तुम्हें बताए गए हैं, और चौथा न्यूमेरिकल हम एनसीईआरटी का ही लास्ट क्वेश्चन बताते हैं, वह भी बहुत शानदार न्यूमेरिकल है। एनसीईआरटी के एडिशनल का लास्ट क्वेश्चन अभी बता रहे हैं, ध्यान दो बच्चों। देखो बच्चों, बहुत ही शानदार न्यूमेरिकल है यह, एनसीईआरटी का लास्ट क्वेश्चन है ray ऑप्टिक्स का। इसमें क्या है कि एक प्लेन मिरर है, उस पर लिक्विड है, प्लेन मिरर है उस पर लिक्विड है, और लिक्विड के ऊपर एक लेंस है इक्विकॉन्वेक्स लेंस, जिसका refractive index three by two दिया हुआ है। कहीं पे इससे लेंस से पैंतालीस सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर पैंतालीस सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर कोई नीडल रखा हुआ है, सुई रखा हुआ है, उसका इमेज फिर उसी जगह पर बन जा रहा है जहां सुई था वहीं पर मैंने रे आ रहा होगा, इससे कुछ रिफ्रैक्शन रिफ्रैक्शन करके मिरर से टकरा के फिर जाके वहीं बन जा रहा होगा। फिर अगला एक्सपेरिमेंट क्या गया कि लिक्विड हटा दिया गया, तब फिर एक्सपेरिमेंट वही किया गया, तो उस समय इमेज जो है उसी जगह पर बना जब नीडल थर्टी सेंटीमीटर दूर था। तो लिक्विड का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमें बताना है। तो कॉन्सेप्ट समझो बच्चों, एक लेंस है और एक प्लेन मिरर है, इस कॉन्सेप्ट को समझना है। यहां पे अगर इमेज जो है, ऑब्जेक्ट यहां पे अगर रखें और इसका इमेज फिर यही बनेगा, तो तभी हो सकता है जब जाके यहां पे टकराए और यहां पे नब्बे डिग्री पे टकराए, क्योंकि जब तुम मिरर पे नब्बे डिग्री पे टकराओगे तो वह रिट्रेस करेगा, फिर वापस भेज देगा, फिर वहीं जाके इमेज बन जाएगा। तो यह काम तभी हो सकता है, अगर कुछ भी मुड़ गया तो फिर मोड़ के दूसरा जगह बनवा देगा। यानी कि मिरर पर नब्बे डिग्री पर पड़ना चाहिए। अब मिरर पर नब्बे डिग्री पर तभी पड़ सकता है जब यहां से पैरेलल हो रहा हो, और पैरेलल तभी हो सकता है जब फोकस से आ रहा हो, क्योंकि फोकस का लाइट जाके पैरेलल होता है। तो देखो पहला केस जो है, केस वन जो है मेरा इसमें, उसमें लिक्विड और लेंस का सिस्टम है, लेंस लिक्विड सिस्टम है, लेंस लिक्विड सिस्टम है। इस सिस्टम में इस सिस्टम में image is formed image is formed at itself if, image जो है उसी जगह पे बनेगा बच्चों, अगर इमेज जो है उसी जगह पे बनेगा अगर ray incident incident normally to mirror, normally to mirror. For this for this object is at object is at focus, और यह फोकस कैसा होगा, equivalent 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 of lens liquid system. Lens liquid system से इक्विवेलेंट फोकस। देखो यहां पे दो लेंस का व्यवहार हो जाएगा, एक तो जो गिवन लेंस है वह, और एक जो लिक्विड से लेंस बना। लिक्विड से भी तो इस तरह का एक लेंस बन गया बच्चों, एक स्फेरिकल सरफेस, एक फ्लैट सरफेस। तो लेंस लिक्विड का इक्विवेलेंट फोकल लेंथ पर ऑब्जेक्ट होगा। गिवन है ऑब्जेक्ट डिस्टेंस क्या दिया है बच्चों, पैंतालीस सेंटीमीटर, यानी कि एफ इक्विवेलेंट जो हो गया वह पैंतालीस सेंटीमीटर हो गया। एफ इक्विवेलेंट हम निकाल लिए। अब ध्यान दो बच्चों, केस टू क्या है, लिक्विड रिमूव हो गया। लिक्विड रिमूव होने के बाद सिर्फ लेंस बचा और मिरर बचा। तो अब जो ऑब्जेक्ट होगा वह सिर्फ लेंस के फोकस पे होगा, ठीक है। In this case in this case object is at focus of lens. Focus पे होगा तो ही ना लाइट फिर यहां पे लेंस पे पड़ेगा, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाएगा, जिसके कारण वह मिरर को नब्बे डिग्री पर टकराएगा और नब्बे डिग्री पर टकराने से रिट्रेस कर जाएगा, फिर जाके इमेज वहीं बन जाएगा। यानी कि ऑब्जेक्ट डिस्टेंस जो होगा वह फोकल लेंथ ऑफ लेंस होगा। ऑब्जेक्ट डिस्टेंस जो है वह दिया गया है गिवन है थर्टी सेंटीमीटर, और वही फोकल लेंथ ऑफ लेंस होगा। फोकल लेंथ ऑफ लेंस क्या आ गया बच्चों, थर्टी सेंटीमीटर। सिंस यहां पे एफ इक्विवेलेंट हमें पता है, एफ टू बराबर हम मान लेते हैं focal length of liquid, Focal length of liquid system, जो लिक्विड का सिस्टम से जो लेंस क्रिएट हो गया है उसका फोकल लेंथ हम एफ टू मान लिए। तो यहाँ पे तो दो लेंस का कॉम्बिनेशन हो गया है ना पहला स्थिति में, तो ही ना एफ इक्विवेलेंट पैंतालीस सेंटीमीटर निकला है। तो one by F equivalent one by F one plus one by F two लिख सकते हैं, वन बाई फोर्टी फाइव, और यहां पे लिख सकते हैं बच्चों one by thirty plus one by F two, यानी वन बाई एफ टू होगा one by forty five minus one by thirty, ninety यहाँ पे हो गया मेरा एल सी एम, तो टू माइनस थ्री, तो एफ टू बराबर आ गया माइनस नाइन्टी सेंटीमीटर। यानी लिक्विड लेयर का जो फोकल लेंथ आया नाइन्टी सेंटीमीटर माइनस में आया। माइनस मतलब कि वह डाइवर्जिंग लेंस का व्यवहार करेगा। तो देखो बच्चों, यह बात कॉन्सेप्ट को समझने वाला है कि अगर कोई भी एक लेंस है उस लिक्विड पे रखा गया है और फिर मिरर है, तो फिर यहाँ पे टकरा के वापस लौट के वहीं बनाएगा, जब यहां से फोकस से ही आएगा तो पैरेलल होगा। तो पहले इन दोनों सिस्टम के फोकस पे, तो इन दोनों का सिस्टम का फोकल लेंथ हो गया पैंतालीस सेंटीमीटर और फिर अकेले का फोकल लेंथ हो गया थर्टी सेंटीमीटर। तो ये लिक्विड का फोकल लेंथ हम लोग माइनस नाइन्टी सेंटीमीटर हम लोग निकाल लिए बच्चों। अब इसके बाद मेरा अगला कहानी क्या है, देखो ध्यान पूर्वक समझो। अब इसके बाद का अगला कहानी, इसको मिटाते हैं बच्चों। अब इसके बाद का अगला कहानी है कि हमें तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालना है किसका, तो इस लिक्विड का। तो अगर हम लेंस के लिए आते हैं, लेंस जो मेरा इक्वी कॉन्वेक्स लेंस दिया है उसमें वन बाई एफ बराबर mu minus one one by R one minus one by R two होगा। वन बाई एफ के जगह वन बाई थर्टी लिख दिए, म्यू तुम्हारा three by two minus one और यहाँ one by R minus minus one by R, क्योंकि इक्वी कॉन्वेक्स लेंस है, one by two two by R आएगा, तो आर के जगह आ गया थर्टी सेंटीमीटर। अब लिक्विड सिस्टम का बात करते हैं हम, लिक्विड सिस्टम का बात करते हैं तो लिक्विड का सिस्टम इस तरह का है, रेडियस हो गया आर और यह हो गया प्लेन है तो इंफिनिटी रेडियस हो गया। इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमें म्यू निकालना है। फोकल लेंथ क्या दिया है तो minus ninety centimetre. Formula use करो, one by F mu minus one one by R one minus one by R two, तो minus one by ninety mu minus one radius, पहला रेडियस हम इधर नाप रहे हैं, रे उधर से आ रहा है, हम नाप किधर है उल्टा नाप रहे हैं, तो माइनस एक बटा तीस लिखा गया। आर की जगह थर्टी है ना, are to तो इंफिनिटी है, दूसरा रेडियस क्या है इंफिनिटी।
तो यहाँ पे आ गया minus one by ninety minus mu minus one one by thirty, minus minus cancel करो थ्री, तो म्यू बराबर आ गया one plus one by three, इसलिए म्यू बराबर आ गया फोर बाई थ्री। यह हुआ लिक्विड का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। तो यह बोर्ड में पांच नंबर का सवाल में पूछता है, बहुत पुराना में यह जेई एडवांस्ड में भी पूछा गया क्वेश्चन है, लेकिन आज तो एनसीईआरटी में है तो बोर्ड का क्वेश्चन हो गया, फाइव मार्क्स का न्यूमेरिकल में आ गया। तो देखो इसमें कॉन्सेप्ट क्या यूज किए हैं, कोई भी लेंस से मिरर पे जाके जब रे टकराएगा और फिर वही इमेज बनवाएगा, कब? जब मिरर पे नब्बे डिग्री पे पड़ा। अब प्लेन मिरर यहाँ पे है तो इसमें नब्बे डिग्री पड़ेगा तभी रिट्रेस करेगा। नब्बे डिग्री पे कब पड़ेगा? जब प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल होगा। प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल कब होगा? जब फोकस से आ रहा होगा। यानी पहला केस में भी इक्विवेलेंट फोकस पे नीडल है और दूसरा केस में तो अकेले लेंस है, तो इस लेंस के फोकस पर तुम्हारा इस लेंस के फोकस पर नीडल है, तो फिर इसका फोकस मालूम चल गया, इक्विवेलेंट पता चल गया, तो लिक्विड का फोकस लेंथ भी फोकल लेंथ भी हम निकाल लिए। लिक्विड का फोकल लेंथ पता चल गया तो म्यू निकालना आसान था, क्योंकि एक रेडियस तो इंफिनिटी था लेकिन यह रेडियस नहीं पता था, तो पहले लेंस के सिस्टम से रेडियस निकाल लिए, यही ना रेडियस इस लिक्विड का भी रेडियस होगा, रेडियस निकाल लिए, उससे म्यू सोल्व कर लिए। देखो बच्चों, बहुत सारे ऐसे बच्चे नोट कर लिए होंगे, नोट कर लेना, बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो कि यह सोचते हैं कि हम यह बड़ा न्यूमेरिकल आ गया, बीच में मिस कर गए, फाइव मार्क्स का क्वेश्चन है, तो बिना प्रैक्टिस के वह सोचते हैं बोर्ड में लिखे हैं, रिफ्रैक्शन फार्मूला है, लेंस मेकर फार्मूला है, बिहेवियर ऑफ लेंस है, प्रिज्म के कॉन्सेप्ट्स है, तो यह सब बिना तुम प्रैक्टिस के थोड़ी लिख सकते हो, तो तुम्हें इसके लिए प्रैक्टिस करना होगा। अब मेरा नया टॉपिक आता है बच्चों, मिराज। ध्यान दो बच्चों, देखो हॉट समर है, मतलब बहुत गर्मी का दिन है, हॉट समर, हॉट समर में जो ग्राउंड बना रहे हैं, नीचे बहुत गर्म तुम्हारा हवा, रोड जो है, डेजर्ट रेगिस्तान समझो, रोड समझो, बहुत गर्म हो चुका है। गर्म होने से किसी चीज का डेंसिटी घटता है, डेंसिटी अगर घटेगा डेंसिटी अगर घटेगा तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी घटेगा। तो नीचे पूरा गर्म हवा है तो नीचे का डेंसिटी बहुत लो हो गया है, नीचे का बहुत डेंसिटी लो हो गया है। यह बात कॉन्सेप्ट समझना है। यहां पर एक पेड़ है, एक पेड़ बना दे रहे हैं, एक ट्री है, बनाने में फिगर खराब लगा तो लिख दो ट्री हो गया, ट्री बना दिए। यहां से जैसे जैसे हम ऊपर जा रहे हैं, हवा का डेंसिटी तुम्हारा क्या होते जा रहा है, हवा का डेंसिटी तुम्हारा बढ़ते जा रहा है। क्या इधर तो बहुत गर्म हो गया है, तो गर्म पूरा रोड धिका हुआ रोड है, गर्म रेगिस्तान का रोड है, तो गर्म रोड के कारण क्या हो गया है बच्चों, पूरा हवा फैल चुका है, तो डेंसिटी लो हो गया, तो नीचे लो डेंसिटी, ऊपर हाई डेंसिटी, तो ऊपर हो गया डेंसर और नीचे हो गया रेयरर।
अब लाइट जो आएगा इस पेड़ से, लाइट पेड़ से आएगा तो यहाँ पे पड़ा तो यह नॉर्मल से दूर हटेगा, फिर यह नॉर्मल से थोड़ा दूर हटेगा, दूर हटते हटते एक दिन ऐसा होगा कि क्रिटिकल एंगल से बड़ा एंगल हो जाएगा। पढ़े हो ना कि डेंसर से रेयरर जाने में लाइट थोड़ा दूर हटता है, दूर हटते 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 जिस दिन क्रिटिकल एंगल से बड़ा हो जाएगा मुड़ जाएगा। यहाँ पे एक पर्सन है दूर, तो उसको लगेगा कि रे जो है इधर से आ रहा है, तो इधर से आ रहा है यानी पेड़ इसको यहाँ महसूस होगा, तो पेड़ तो जमीन में होता नहीं है, तो वह सोचेगा यहाँ वाटर है और वाटर में ही वाटर में ही पेड़ का उसको इमेज दिख रहा है, इसलिए वो वाटर का इल्यूजन होगा उसे, इसी को मिराज कहते हैं। समझो मिराज क्या है। तो देखो बच्चों, देखो in hot summer hot summer summer air near ground air near ground has low density low density and refractive index. Low density and refractive index होता है, लो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है, लो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है, ठीक है। Light rays light rays travelling from travelling from tall building और tree, tall building and tree, या टॉल बिल्डिंग हो या ट्री से जो लाइट रेज ट्रेवल करता है, has to travel has to travel has to travel from denser to rarer medium, denser to rarer medium, denser से रेयरर मीडियम की ओर ट्रेवल करता है। Hence rays bend away from normal, rays जो होता है bend away from normal, normal से दूर मुड़ते हैं, ठीक ना। इन this process, इस प्रक्रिया में दूर मुड़ते जा रहा है मुड़ते जा रहा है। इन this process if, अगर in this process if incident ray ray incidence angle angle becomes becomes greater than critical angle critical angle, then total internal internal reflection occurs, total internal reflection occurs, and it seems to it seems to be it seems that, ऐसा लगता है कि light is coming out out from ground. Light जो है ग्राउंड से आ रहा है, ठीक है। Hence there is illusion, भ्रम, illusion of water at ground. हमें ग्राउंड पर वाटर का इल्यूजन होता है, ठीक है। This is called mirage, इसी को हम लोग मिराज कहते हैं, ठीक है बच्चों। तो मिराज क्या है, यह स्टेटमेंट तुम लिख सकते हो। हवा पूरा गर्म हो चुका है, हवा फैल चुका है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम हो गया है, दूर में हवा जैसा था वैसा ही, दूर में जैसा टेम्परेचर है वैसा है। तो दूर में डेंसर मीडियम, नजदीक में रेयरर मीडियम। डेंसर से रेयरर लाइट जाएगा तो नॉर्मल से दूर हटते जाएगा। दूर हटते जाने के क्रम में अगर क्रिटिकल एंगल से बड़ा यहाँ पे इंसिडेंस एंगल हुआ तो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हो जाएगा। तो इस आदमी को लगेगा कि यहां से लाइट आ रहा है, कहीं पानी से लाइट उसके आंख पे आ रहा है, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं बाबू, यहाँ पे वाटर का भ्रम हो गया उसे, तो इसी भ्रम को हम लोग मिराज कहते हैं। तो देखो कॉन्सेप्ट तो समझा ही रहे हैं, बोर्ड एग्जामिनेशन में आंसर कैसे लिखोगे यह सब बातें भी तुम्हें हम बता रहे हैं। तो कोई भी क्वेश्चन आंसर, बोर्ड में न्यूमेरिकल, ऑब्जेक्टिव, कॉन्सेप्ट सब कुछ तुम्हें बता रहे हैं, इवन मेंस नीट के क्वेश्चंस के साथ। तो सोचो कि एक बेसिक्स लेके बोर्ड में एग्जामिनेशन देते हुए किस तरह के लेवल का तैयारी तुम्हारा हो जाएगा अगर तुम करते हो तो। एक क्लासरूम इसका जो महसूस है वह तुम कर सकते हो इस चैनल पर। तो ध्यान दो बाबू, अगला कॉन्सेप्ट आता है ऑप्टिकल फाइबर। ऑप्टिकल फाइबर, तो ऑप्टिकल फाइबर क्या होता है? तो बहुत पतला, बहुत पतला, लगभग बाल के मोटाई से कुछ मोटा एक तार होता है। ऑप्टिकल फाइबर, फाइबर का बना हुआ तार होता है। उसका काम क्या होता है? तो उसका काम होता है सिग्नल को बिना घटे, सिग्नल के इंटेंसिटी के को, स्ट्रेंथ को बिना घटाए बहुत तेज स्पीड में एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचा देगा। मेडिकल फील्ड में या सिग्नल में, डाटा सिग्नल में, इंटरनेट में बहुत काम देता है। कभी इंटरनेट कनेक्शन घर में लगाओगे तो जो तार आएगा वो ऑप्टिकल फाइबर ही लगता है। ऑप्टिकल फाइबर में क्या होता है बच्चों, ऑप्टिकल फाइबर में इस तरह एक तार होता है, इस तरह बच्चों एक तार है। तार में क्या होता है कि दो लेयर का तार बन, दो लेयर होता है, बहुत पतला होता है यह, दो लेयर होते हैं उसमें, दो लेयर होते हैं। अंदर का जो लेयर होता है वह डेंसर होता है, और बाहर जो लेयर होता है वह रेयरर होता है, ठीक है। लाइट रेज इस, इसको इस तरह कंस्ट्रक्ट किया जाता है कि लाइट रेज यहां पे पड़ता है तो उसको डेंसर से रेयरर में जाना पड़ता है, तो अवे फ्रॉम नॉर्मल मुड़ मुड़ता है। लेकिन इस तरीका से इसको कंस्ट्रक्ट किया जाता है, ऑप्टिकल फाइबर को इस तरह से कंस्ट्रक्ट किया जाता है कि किसी भी एंगल पे लाइट पड़े तो यहाँ जो एंगल है वह क्रिटिकल एंगल से बड़ा हो जाए, तो लाइट फिर यहाँ पे आएगा, फिर यहाँ पे आएगा, फिर ऐसे टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन सरफेस पे होते रहेगा और यहाँ पे सिग्नल पहुंच गया। तो यानी कि बिना, देखो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन में रिफ्रैक्शन तो कुछ होगा नहीं। टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन एक ऐसा केस है जहां पे रिफ्रैक्शन का कोई केस नहीं है, तो हंड्रेड परसेंट लाइट वापस लौट रहा है और लाइट की स्पीड मतलब तीन गुने दस के पावर आठ मीटर पर सेकंड की स्पीड से यह सिग्नल को ट्रांसमिट कर दिया एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक बिना स्ट्रेंथ घटाए। तो एक पतला सा तार होता है जिसका इस तरह कंस्ट्रक्शन होता है कि नीचे डेंसर मीडियम ऊपर रेयरर मीडियम का लेयर होता है। कंस्ट्रक्शन ऐसा होता है कि किसी भी, जब हम इसको सिग्नल स्ट्राइक कराते हैं तो ऐसा किसी भी इंसिडेंस एंगल पे कराएंगे तो वह क्रिटिकल एंगल से बड़ा हो, और फिर रे जो होता है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होके बिना स्ट्रेंथ डिक्रीज किए वह जो है सिग्नल को यहाँ पे ट्रांसमिट कर देता है। तो जितना स्पीड का यहाँ पे डाटा कनेक्शन देगा तुमको, जितना एमबीपीएस स्पीड का उतना ही एमबीपीएस का स्पीड का तुमको यहाँ मिल जाएगा। ये बहुत महंगा तार होता है, ठीक ना, और यह टूट भी सकता है, यह टूट भी सकता है, तार जो होता है टूट भी सकता है। तो ऑप्टिकल फाइबर जो होता है वह टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन पर काम करता है। तो एनसीईआरटी में लगभग सभी कॉन्सेप्ट तुम्हें पढ़ा दिए गए हैं, सभी न्यूमेरिकल बता दिया गया, हाई फाई रेंज भी बताया गया है, बोर्ड के भी क्वेश्चन बता दिए गए हैं। जब वेव ऑप्टिक्स का क्लास हो जाएगा तो क्वेश्चन बैंक भी बोर्ड में जो क्वेश्चंस होते हैं उनके क्लास को भी कराया जाएगा, लेकिन मेरे विचार से कोई अब नीड नहीं है, तुम खुद भी अब सब कर सकते हो। कंपटीशन का तैयारी विथ बोर्ड में पूरा हंड्रेड परसेंट मार्क्स लाने का, स्कोर करने का तैयारी। तब तक के लिए बच्चों पूरा पढ़ो, मेहनत करते रहो। आगे मिलते हैं अगले क्लास में वेव ऑप्टिक्स लेकर।